सो वेलकम बैक दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। तो आज की अपडेट होने वाली है top company P&G and Cisco की तरफ से। अगर आप फ्रेशर हैं डेफिनेटली आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप लास्ट ईयर के स्टूडेंट हैं तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। सारी इन्फॉर्मेशन डिटेल के अंदर एक्सप्लेन करने वाला हूँ वीडियो के अंदर, ऑफिशियली वेबसाइट पे ले जाके आपको अप्लाई भी करवाएंगे। और यहाँ पे अगर आप मेरा पर्सनल सजेशन लेना चाहोगे तो इस टाइप की कंपनी के अंदर अगर कोई भी आपको इंटर्नशिप या जॉब की अपडेट मिले तो आपको पहले अप्लाई करना है और बाद में चीज़ों को कंसिडर करना है, क्योंकि यहाँ पे जो आपका करियर बनता है या आपको करियर को जो बूस्ट मिलता है वो ऑसम होता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं डिटेल में डिस्कशन के लिए। So welcome back to JVR job vacancy result channel में आपका फिर से स्वागत है। मैं Sachin Chauhan आपके लिए लेके आ चुका हूं आज दो कंपनी के अंदर दो जॉब की अपडेट को। तो दोनों कंपनी के अंदर आप फ्रेशर अप्लाई कर सकते हो और यहाँ पे दोनों कंपनी के अंदर इंटर्नशिप निकली है। अब काफ़ी सारे पर्सन सोच रहे होंगे यार जॉब बोल रहा हूँ और इंटर्नशिप आ गई है, तो यहाँ पे जो इंटर्नशिप के अंदर स्टाइफंड मिलेगा ना वो किसी भी कंपनी की सैलरी से ज़्यादा भी हो सकता है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा रेपुटेटेड कंपनी है। तो वन बाय वन डिटेल में डिस्कशन करेंगे। पहले हम बात करते हैं P&G की। तो P&G के अंदर यहाँ पे IT intern की यहाँ पे हायरिंग है, मतलब इनको इंटर्न चाहिए जो आईटी से बिलोंग करते होंगे। तो यहाँ से टाइटल से काफ़ी हद तक चीज़ें क्लियर हो जाती हैं एग्जैक्टली किस टाइप के कैंडिडेट की डिमांड कर रहे हैं। फिर भी मैं आपको थोड़ी सी चीज़ें एक्सप्लेन कर देता हूँ इनकी ऑफिशियली वेबसाइट पे ले जाकर। पर आपको ऑफिशियली वेबसाइट पे आप कैसे जाएंगे उसका बिल्कुल सिंपल स्टेप है। नीचे देखो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेंगे, दो डिफरेंट लिंक होंगे। आप क्लिक करोगे आप हमारी वेबसाइट पे रीडायरेक्ट हो जाओगे। हमारी वेबसाइट पे आप सारी इन्फॉर्मेशन डिटेल में रीड आउट करोगे, जो इन्फॉर्मेशन मैं वर्बली आपको बता रहा हूँ, क्योंकि वर्बली मैं आपको जस्ट ओवरव्यू देता हूँ, डिटेल के अंदर इन्फॉर्मेशन आपको वेबसाइट पे मिल जाएगी। आपको इन्फॉर्मेशन पढ़ने के बाद लगे you are the suitable candidate, then आप अप्लाई क्लिक here पे क्लिक करोगे, आप ऑफिशियली वेबसाइट पे आ जाओगे। ऑफिशियल वेबसाइट पे इसलिए जिससे आपको पता चले we are the providing hundred percent real job की अपडेट। और आप जल्दी से जाके इस वीडियो को लाइक भी कर दें। और हमारी वेबसाइट पे मैं इसलिए लेके जाता हूं जिससे आप इन्फॉर्मेशन एक बार डिटेल में जरूर पढ़ें, बाद में इन्फॉर्मेशन को क्रॉस चेक भी जरूर करें, क्योंकि यहाँ पे इस चैनल का मोटिव सिर्फ जॉब की इन्फॉर्मेशन नहीं देना, आपको करियर गाइडेंस देना भी है। तो जैसे आप देख रहे हो मैं ऑफिशियली वेबसाइट पे आ चुका हूँ, सारी चीज़ें को आपको यहीं से एक्सप्लेन कर दूंगा। तो सबसे पहले हम आते हैं, इन्होंने लिखा हुआ है व्हाट वी ऑफर, तो मतलब ये क्या चीज़ आपको ऑफर कर रहे हैं। तो यहाँ पे ना दो चीज़ें सबसे ज़्यादा आपको देखनी है। पहली चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हो फर्स्ट लाइन में लिखा है प्रोजेक्ट। जैसे मैं आपको बताया एफएमसीजी की टॉप कंपनी है, तो यहाँ पे ना प्रोजेक्ट से रिलेटेड वर्क रहता है, मतलब आईटी का तो काम मिलेगा ही मिलेगा, प्रोजेक्ट पे आईटी का काम मिलेगा। तो यहाँ पे लर्निंग वाला जो पर्सपेक्टिव है ना बहुत ज़्यादा ऑसम होता है, मतलब आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को जरूर मिलेंगी। इसलिए मैं पर्सनली कहता हूँ इन कंपनी में अप्लाई जरूर करना चाहिए। यहाँ पे अगर आप फोर्थ लाइन देखोगे, यहाँ पे लिखा हुआ है पेड लर्निंग एक्सपीरियंस, मतलब इससे क्लियर हो जाता है कि यहाँ पे इंटर्नशिप पेड और आपको अच्छा स्टाइपेंड मिलने वाला है। अब कितना स्टाइपेंड मिलेगा यार, देखो एग्जैक्टली ऑफिशियली वेबसाइट पे नहीं लिखा गया, पर जो और पर्सन है इस टाइप की इंटर्नशिप कर रहे हैं, इस लेवल की कंपनी में इंटर्नशिप कर रहे हैं, उनका स्टाइपेंड पंद्रह से पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ होता है। तो आप समझ सकते हैं काफ़ी अच्छा आपको स्टाइपेंड मिलेगा, पर स्टाइपेंड से अच्छा आपको ब्रांड मिल रहा है, ब्रांड से अच्छा आपको लर्निंग मिल रही है। अगर आपको लाइफ में ग्रो करना है तो इन चीज़ों पे ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। नेक्स्ट यहाँ पे आ जाते हैं क्वालिफिकेशन पे, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिससे आपको पता चलेगा कि आप इस इंटर्नशिप को अप्लाई कर सकते हैं नहीं। तो जैसे आपको पता है इंटर्नशिप है तो यहाँ पे स्पेशली कुछ ऐसा नहीं है कि आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए। अगर आप यहाँ पे second year, third year, last year के स्टूडेंट हैं, डेफिनेटली आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे इन्होंने मेजरली सी एस की, आई टी की एंड रेलिवेंट जो से चीज़ें रहती हैं उसकी डिमांड करी गई है। मतलब अगर आप बीटेक के स्टूडेंट हैं, आपने बीएससी भी करा है, कंप्यूटर साइंस करा है, तो डेफिनेटली आप बिल्कुल सुटेबल कैंडिडेट हैं और आपको यहाँ पे अप्लाई करना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे दो तीन चीज़ों को और एक्सप्लेन किया गया है और ये जो चीज़ें हैं ये सब चीज़ें आपको सिखाई भी जाएंगी। मेरा कहने का मतलब है अगर आपको इनके बारे में नॉलेज है तो डेफिनेटली आप अप्लाई करें, डिटेल में चीज़ें आपको खुद एक्सप्लेन करेंगे। जैसे कि यहाँ पे लिखा है आपका ब्लॉकचेन हो गया, आईओटी हो गया, इंटरनेट ऑफ थिंग्स हो गया, तो इनसे रिलेटेड भी काफ़ी सारी चीज़ें होने वाली हैं। यहाँ पे दो चार चीज़ें और लिखी गई हैं जिसके अंदर एक्सीलेंट कोलैबोरेशन स्किल होने चाहिए आपके, जैसे मैंने आपको बताया है कि आपका प्रोजेक्ट से रिलेटेड वर्क रहेगा और एक्सीलेंट इंग्लिश फ्लुएंसी होनी चाहिए, क्योंकि मेजरली जो क्लाइंट होते हैं इंटरनेशनल होते हैं, तो कम्युनिकेशन आपका स्ट्रॉन्ग होना ही होना चाहिए, क्योंकि ये सारी चीज़ें आपके इंटरव्यू में जज करी जाएंगी। बिल्कुल बेसिक सिंपल है, नीचे जाके आपको अप्लाई नाउ पे क्लिक करना है और अप्लाई नाउ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी इन्फॉर्मेशन फिल करनी पड़ेगी। आपके रिज्यूम को मैच किया जाएगा, अगर यहाँ पे आपका रिज्यूम मैच हो जाता है इनके स्किल सेट से तो आपको यहाँ पे कॉल इनके एंड से आ जाएगा, आपको इनके एंड से मेल आ जाएगा। बात करें लोकेशन की तो लोकेशन होने वाली है महाराष्ट्र मुंबई, और यहाँ पे एक स्पेशल फीचर भी दिया गया, आप देख सकते हैं राइट साइड पे यहाँ पे लिखा हुआ है chat with our recruiting assistant. मतलब यहाँ पे अगर आपको कुछ भी डाउट आ रहा है तो आप कंपनी के ड्रॉप आउट से चैट कर सकते हैं, वो आपकी सारी प्रॉब्लम को रिजॉल्व करेगा। अगर फिर भी कोई डाउट आए, इसका तो मुझे एग्जैक्टली आइडिया नहीं है, पर हम यहाँ पे अवेलेबल हैं, नीचे कमेंट सेक्शन अवेलेबल है, बिंदास कमेंट करिए, जो मन में क्वेश्चन है आप हमसे पूछ सकते हैं। देखो अगर आप जितने ज़्यादा क्वेश्चन पूछोगे उतना आपका क्लियर रहेगा कि भाई किस टाइप की जॉब है, कैसे अप्लाई करना है, कैसे आपको जॉब मिलेगी। क्योंकि यहाँ पे हो क्या रहा है, मैंने बहुत ज़्यादा टीम के साथ डिस्कस किया तो हमें एक फाइनल रिजल्ट ये मिला कि यार लोग जॉब देखे जा रहे हैं, लोग जॉब बताए जा रहे हैं, पर लोगों को जॉब नहीं मिल रही। नहीं मिलने का सबसे बड़ा रीज़न क्या था, उनको एक प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिल रही, यार जॉब मिलेगी कैसे, जॉब आई है जॉब चली गई, पर आपको कैसे जॉब मिलेगी। तो उसके लिए ना ये छोटे-छोटे स्किल सेट हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। इसी एक रीज़न से बोलता रहता हूँ वीडियो को लास्ट तक देखो, क्योंकि वीडियो के अंदर हम बहुत सारी चीज़ों को ना एक्सप्लेन करते हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है इंटरव्यू राउंड पे और रिज्यूम के शॉर्टलिस्टेड राउंड के लिए। तो चलिए चलते हैं अपनी सेकंड कंपनी की प्रोफाइल की तरफ जो आपकी निकली है सिस्को के अंदर। सिस्को के अंदर भी आपकी इंटर्नशिप निकली है जो है आपकी Customer Success Specialist की। मतलब यहाँ पे आप कस्टमर से बात भी करेंगे, यहाँ पे आप आईटी से कैंडिडेट भी होंगे, तो मतलब यहाँ पे भी लर्निंग के पर्सपेक्टिव से यह ऑसम होने वाली है।
डिटेल में चीज़ों को देखते हैं। सबसे पहले बात ही कर लेते हैं लोकेशन की। टॉप ऑफ द वेबसाइट लिखा हुआ है बैंगलोर, मतलब यहाँ पे अगर आप बैंगलोर के कैंडिडेट हैं डेफिनेटली आपको अप्लाई करना चाहिए। अगर आप बाहर के कैंडिडेट हैं बैंगलोर से तो भी मैं आपसे कहूँगा आप अप्लाई ज़रूर करें। अगर आपको लगता है आप स्विच कर सकते हैं तो यहाँ पे वो डिसीजन आपका राइट रहेगा, क्योंकि यहाँ पे ना देखो कहीं पे ना ऑफिशियली चीज़ें नहीं लिख के रहती कि इंटर्नशिप के बाद आपको जॉब मिल जाएगी, फुल टाइम जॉब मिल जाएगी। पर हर कंपनी चाहती है जिस पर्सन को उसने ट्रेन करा है, जो ऑलरेडी ऑर्गेनाइजेशन के साथ है, वहाँ पे ही उसको परमानेंट जॉब दे दी जाए। तो रिटर्न में आपको नहीं देते, पर इंटरनली यहाँ बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। मैं अगर बताऊँ 80 टू 90% चांसेस होते हैं कि कंपनी आपको फुल टाइम जॉब ऑफर कर दे। तो आपको थोड़ा सा पॉजिटिव होना पड़ेगा और यहाँ पे अप्लाई करना पड़ेगा। डिटेल में थोड़ी सी बातें कर लेते हैं हम यहाँ पे। जैसे कि यहाँ पे सबसे पहले चीज़ लिखी गई है what we are transform team details के बारे में लिखा गया है, जिसके अंदर आपका कस्टमर से रिलेटेड चीज़ें लिखी गई है कि आपको जो कस्टमर की नीड है, उसका जो भी यहाँ पे उसको चाहिए, मतलब जो भी उसकी डिमांड है, उसका डिमांड आईटी सेक्टर से रिलेटेड ज़्यादा होगी। जो भी आर्किटेक्चरल इशू आ रहे हैं, कोई उसको यहाँ पे एएमपी सेट करवाना है, कुछ भी उसको जो नीड है आपको उस नीड को फुलफिल करना रहेगा। नीचे है आपका टेक्निकल एक्सपर्ट, जैसे मैंने आपको बताया आईटी सेक्टर की डिमांड है, तो यहाँ पे जो आपकी मेजरली प्रॉब्लम आएंगी वो सारी आपकी आईटी सेक्टर से रिलेटेड आएंगी और जो भी सिस्को टेक्नोलॉजी सॉल्यूशन है उसके अकॉर्डिंग रहेगी। तो आप यहाँ पे समझ सकते हैं यहाँ पे कस्टमर प्लस आईटी का कॉम्बिनेशन है। अगर आपको लगता है आप सुटेबल हैं तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे अप्लाई करना चाहिए। उसके बाद लिखा गया है यहाँ पे हु यू आर, मतलब एग्जैक्टली यार मतलब कि किस टाइप के कैंडिडेट की डिमांड कर रहे हैं। तो अगर ये चीज़ आपके अंदर है तो आप बिल्कुल अप्लाई करेंगे। जिसके अंदर पहले चीज़ें लिखा गया है आपका मिनिमम जीपीए होना चाहिए 8.5 और एबव, मतलब आपका एकेडमिक स्कोर अच्छा होना चाहिए। सेकंड यहाँ पे लिखा है कि 2020 पास आउट ओनली, मतलब अगर आप यहाँ पे फाइनल ईयर या लास्ट ईयर के स्टूडेंट हैं तो डेफिनेटली आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे बात करी गई है थोड़े से स्किल सेट की, जैसे लिखा है passionate about networking, information technology और कंप्यूटर साइंस, जैसे मैंने आपको बताया आईटी सेक्टर से रिलेटेड। यहाँ पे ना पैशनेट वर्ड लिखने से ना काफ़ी चीज़ें क्लियर हो रही हैं। ये चीज़ बोलना चाह रहा है कि इनको स्किल सेट की डिमांड है, ना कि आपकी डिग्री की। मतलब अगर आपके पास नॉलेज है पर ड्यू टू एनी रीज़न एक अच्छी डिग्री नहीं है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई करें, क्योंकि इंटरव्यू के टाइम पे वो चीज़ आपकी कंसिडर हो जाती है। इसी के साथ यहाँ पे एक दो स्किल की बात करी गई है, जहाँ पे आपके स्ट्रॉन्ग एनालिटिक स्किल आ जाते हैं, आपका प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल आ जाता है, आपको टर्बो शूट टेक्निकल प्रॉब्लम से रिलेटेड चीज़ें आ जाती हैं। तो ये चीज़ें अगर आपके अंदर हैं तो डेफिनेटली आप यहाँ पे इस जॉब को डिजर्व करते हो। तो आई होप इससे क्लियरली आइडिया लग गया होगा कि एग्जैक्टली किस टाइप की जॉब है, किस टाइप की इंटर्नशिप है और आपको कैसे अप्लाई करना है। तो अप्लाई का प्रोसीजर भी मैं आपको बता ही देता हूँ। नीचे आप आओगे, यहाँ पे आप देख सकते हो अप्लाई का बटन है। तो जैसे ही आप यहाँ पे अप्लाई बटन को प्रेस करोगे आपको अपनी बेसिक इन्फॉर्मेशन फिल करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे आपको इस तरीके से अप्लाई करना है। पर मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा, देखो यहाँ पे जो जॉब है बहुत रेपुटेटेड कंपनी के अंदर निकली है। इंटर्नशिप कब कंप्लीट हो जाए कोई आइडिया नहीं है। आज वीडियो बना रहा हूँ, अभी इंटर्नशिप अवेलेबल है, आप देखो 6 घंटे बाद, आप देखो 3 दिन बाद, आप देखो 3 महीने बाद, उस समय जॉब अवेलेबल हो या ना हो ऐसी कोई गारंटी नहीं है। क्योंकि आपको पता ही है जो प्राइवेट जॉब होती है ना, जैसे उनको कैंडिडेट मिल गए वो यहाँ पे उस जॉब को क्लोज कर देते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा रीज़न होता है, इसलिए मैं कहता हूँ राइट टाइम पे एक राइट अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करना ना एक स्मार्ट वर्क होता है। तो एक स्मार्ट पर्सन बनिए, नीचे जो सब्सक्राइब बटन है ना उसको प्रेस करिए, बेल आइकन पे जाके क्लिक कर दीजिए, जिससे नेक्स्ट टाइम कोई भी गोल्डन अपॉर्चुनिटी रहे और आप एक स्मार्ट पर्सन है तो आपको वो मिल जाए और उसके बाद आपको यहाँ पे जॉब भी ऑफर हो जाए। फिर भी मैं आपसे कहना चाहूँगा, देखो जॉब मिलना एक टाइम टेकन प्रोसेस होता है। मुझे काफ़ी ज़्यादा नीचे कमेंट आते हैं कि सर मैंने तीन दिन पहले अप्लाई करा था, कोई रिवर्ट बैक नहीं आया, मैंने दो दिन पहले अप्लाई करा था, कोई रिवर्ट बैक नहीं आया। भाई अगर आप सरकारी जॉब भी अप्लाई करोगे ना, उसे मिलने मिलने में ना दो से तीन साल लग जाते हैं। चलो ठीक है, सरकारी काम तो सरकार की तरह ही होता है, जैसे उसको अलग करते हैं। अगर हम प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो अगर आप अमेज़न जैसे इंटरनेशनल कंपनी के अंदर भी जाओगे जहाँ पे सारी चीज़ों का प्रोसेस बहुत तेज होता है, अगर वहाँ पे भी ज्वाइनिंग की बात करूँ ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट वहाँ पे 21 से 2 महीने लगते हैं एक ज्वाइनिंग के लिए। तो आपको चीज़ों को समझना पड़ेगा, चीज़ें जो होती हैं वो टाइम टेकन होती हैं। अगर आज चैनल पर आए हो, आज वीडियो देख रहे हो, चीज़ों को समझ रहे हो, देन उसके बाद अप्लाई कर रहे हो, तो थोड़ा पेशेंस रखो, एक दो महीने चीज़ों को अच्छे तरीके से अप्लाई करो, जो छोटी छोटी चीज़ें मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ उन पर काम करो, अप्लाई करो, जॉब आपको मिल जाएगी। यहाँ पे अगर अभी तक हम बात करें कितने कैंडिडेट को जॉब मिल चुकी है, क्योंकि मेरे से ये क्वेश्चन भी पूछे जा रहे थे, तो अभी तक अगस्त के 21 दिन हो चुके हैं और यहाँ पे टोटल हमारे प्लेटफॉर्म के थ्रू 2200 कैंडिडेट को जॉब मिल चुकी है और ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 6000 कैंडिडेट यहाँ पे अभी चल रहे हैं, मतलब उनका सिलेक्शन हो भी सकता है, नहीं भी, शॉर्टलिस्टेड हो चुकी है। ये सारी चीज़ें मुझे इसलिए पता है क्योंकि बैक एंड पर हम चीज़ें देख पाते हैं कि कौन सा कैंडिडेट शॉर्टलिस्टेड हुआ है, किसको फाइनल यहाँ पे जॉब मिली है। तो यहाँ पे I know apply कर रहे हैं एक महीने के अंदर ऑलमोस्ट तीस हज़ार जॉब मिल रही है यहाँ पे तीन से चार हज़ार को, क्योंकि जॉब जो है वो लिमिटेड है। मैं यहाँ पे जॉब को इंक्रीज नहीं कर सकता, ना मैं यहाँ पे जॉब को स्पेशल लेके आ सकता। जो इन्फॉर्मेशन है वही आपको डिलीवर करता हूँ। यहाँ पे सारी चीज़ें आपको बताने का सिर्फ एक ही रीज़न है, चैनल हंड्रेड परसेंट ट्रस्टेबल है, चीज़ों को अच्छे से करो, डेफिनेटली यहाँ पे एक जॉब मिल जाएगी। फिर भी अगर कोई डाउट है, कोई मन में क्वेश्चन है तो डोंट वरी, नीचे कमेंट सेक्शन है, कमेंट करके आप उससे पूछ सकते हैं। मैं Sachin Chauhan आपसे मिलता हूँ एक नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट कंटेंट के साथ। जय हिंद।